नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका examgurooji के daily current affairs में। और इस वीडियो में हम मध्यप्रदेश का daily current affairs देखेंगे। और आप यदि mppsc की तैयारी कर रहे हैं और आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप examgurooji के ऐप से प्री और मेंस दोनों के नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं। प्री के नोट्स बारह सौ निन्यानवे के हैं, ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। मेंस के नोट्स हिंदी मीडियम में है। इसके साथ आपको डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस मिलती है, जिसमें आपके छोटे छोटे टेस्ट हैं मेंस के और साथ में वीडियो लेक्चर्स भी होते हैं, ठीक है। और आप यदि ये टेस्ट सीरीज अलग से परचेज करना चाहते हैं तो ये आठ सौ पंचानवे में उपलब्ध है। लेकिन आप फुल लेंथ टेस्ट और पूरा mppsc मेंस का जिस प्रकार से एग्जाम होता है वैसी टेस्ट सीरीज चाहते हैं और कॉपी चेक करवाना चाहते हैं, जिसका टेस्ट डिस्कशन यूट्यूब के चैनल पे, लाइव चैनल पे चल रहा है, आप वहां दे सकते हैं। उसको परचेज करना चाहते हैं तो ये चौबीस सौ निन्यानवे में है, इसको भी आप प्ले स्टोर से ऑर्डर कर सकते हैं। साथ ही में यदि आपने mppsc असिस्टेंट रजिस्ट्रार का फॉर्म भरा है जिसकी डेट अभी नहीं आई है, आप ये टेस्ट सीरीज चार सौ निन्यानवे में परचेज कर सकते हैं। ये पूरी तरह से माइनस मार्किंग के साथ है, जैसा कि आयोग ने आपका शेड्यूल बनाया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, जो हमने कल पढ़ा उसका हम एक बार रिवाइज करेंगे। आप लोगों के कमेंट आए थे, काफ़ी लोगों ने व्हाट्सअप किया था कि जो आप सर पढ़ाते हैं तो उसको एक बार रिवाइज भी करा दिया करिए, तो बिल्कुल हम उसको कराएंगे। तो कल हमने पढ़ा था, देखा था कि मध्यप्रदेश के खिलाड़ी अद्वैत पांगे किस खेल से संबंधित हैं। इन्होंने रिकॉर्ड भी बनाया हुआ है, ये आपको पता है, ये तैराकी से संबंधित हैं। चार दिवसीय ग्रामोदय मेले का आयोजन जो किया जा रहा है वह मध्यप्रदेश में कहाँ किया जा रहा है? ग्रामोदय मेले का ये किया जा रहा है चित्रकूट में, मध्य वहाँ पे आपका जो खादी ग्रामोद्योग है, दीनदयाल धाम, दीनदयाल के नाम से पंडित दीनदयाल खादी ग्रामोद्योग, वहाँ पे इसका किया जा रहा है। इसके बाद राष्ट्रीय बीज निगम यानी एनएसी के जैविक बीज फार्म का शिलान्यास कहाँ पे किया गया है, यानी ये जैविक बीज फार्म कहाँ पे खोला गया है, तो आपको याद रखना है मुरैना पे खोला गया है। चौथा क्वेश्चन था कि जो एनसीआरबी की रिपोर्ट आई है उसके अनुसार देश में सड़क हादसों के मामलों में मध्यप्रदेश किस नंबर पर है, यानी सर्वाधिक दुर्घटनाएं कहां पर होती हैं, तो मध्यप्रदेश उस पर दूसरे नंबर पर है, तमिलनाडु पहले नंबर पर है। डिटेल्स मैंने वहां पे आपको बताया था। श्री अशोक सुंदरानी जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, उनका संबंध किस क्षेत्र से था, तो उनका संबंध कवि से था। ये हास्य कवि थे और साथ में कवि भी थे। शुरुआत करते हैं आज के current affairs के साथ और हमारा पहला क्वेश्चन है कि मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री जन सेवा अभियान कब से कब तक चलाया जा रहा है? सत्रह सितंबर से तेईस अक्टूबर तक, सत्रह सितंबर से एक अक्टूबर तक, या सत्रह सितंबर से इकतीस अक्टूबर तक, या सत्रह सितंबर से दो अक्टूबर तक। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सत्रह सितंबर से इकतीस अक्टूबर तक। ये आपको ध्यान रखना है। प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन के अवसर पर ये कार्यक्रम जो था मध्यप्रदेश में ये अभियान शुरू किया गया था, ठीक है। और इसमें क्या है कि ग्राम पंचायत और शहरी दोनों को कवर किया जा रहा है और ये 45 डेज तक चलेगा, यानी थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक चलेगा। सरकार का इसमें एक उद्देश्य क्या है? इस अभियान का सरकार का उद्देश्य यह है कि जो केंद्र सरकार, ठीक है, सेंट्रल और स्टेट की जो भी योजनाएं चल रही हैं उन्हें लोगों तक पहुंचाना। एक तरह से ये सामूहिक अभियान होता है सभी विभागों के द्वारा, चाहे राजस्व विभाग हो, जितने भी विभाग हैं, लोगों तक पहुंचने का होता है, सरकार आपके द्वार में आती है, एक तरह का अभियान ये भी चला था। तो आप लोगों की जो भी छोटी मोटी समस्याएं होती हैं, कार्ड नहीं बना है किसी का, मनरेगा का कार्ड नहीं बना है, बेरोजगारी का कार्ड नहीं बना है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे अभियान होते हैं, पटवारी वगैरह, इनको वहाँ पे भेजा जाता है और लोगों तक पहुँच के उन अभियानों के से उनको जोड़ा जाता है, योजनाओं से जोड़ा जाता है, लोगों को लोगों को लाभान्वित किया जाता है। एक तरह से सामूहिक सरकार जो होती है वो लोगों तक पहुंचती है। ठीक है, बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक दो है best emerging state in millet promotion. अभी हमारे स्टेट को, मध्यप्रदेश को ये पुरस्कार दिया गया है। आपको ये बताना है कि यह जो पुरस्कार है यह किस क्षेत्र में कार्य करने के लिए दिया जाता है या दिया गया है। मोटे अनाज की खेती के लिए, दुग्ध उत्पादन के लिए, प्राकृतिक खेती के लिए या जैविक खेती के लिए। तो इसका सही उत्तर होगा मोटे अनाज की खेती के लिए। मध्यप्रदेश को अभी मोटे अनाज की खेती के लिए यह अवार्ड दिया गया है। और मोटे अनाज में किसमें, बाजरा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, मध्यप्रदेश ने क्या बाजरा उत्पादन के उसके बढ़ाने में और उस संवर्धन में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस की है, जिसके लिए अवार्ड दिया गया है। ठीक है, उस अवार्ड का नाम क्या है, best emerging state in millet promotion. ठीक है, और ये एक्चुअली में क्या है, जो ये पूरा का पूरा अवार्ड है, सरकार का जो उद्देश्य है, इसमें जो मोटे अनाज होते हैं, अभी क्या हुआ था हमारे यहाँ गेहूं, चावल और सरसों, इन लोग जो हमारे किसान हैं हमारे देश के, वो सभी के सभी इन अनाजों की तरफ, क्योंकि इनमें लाभ तुरंत मिलता है, तो इन खेत इसकी खेती की तरफ काफ़ी ज़्यादा मूव हो गए थे। अब उनको वापस हमें किस तरफ लेके आना, मोटे अनाज की तरफ लेके आना, क्योंकि मोटा जो अनाज होता है जिसमें बाजरा आता है, आपका रागी आता है, मक्का आता है, ठीक है, ऐसे जो मोटे अनाज होते हैं ये आपको भी पता काफ़ी पौष्टिक होते हैं। और आप देखेंगे मार्केट में कि पहले जो मक्का होता था काफ़ी आसानी से उपलब्ध हो जाता था, उसका मार्केट में प्राइस भी कम था, लेकिन आपको इस समय जो आप देखोगे एक एक मक्का जो है पंद्रह से बीस रुपए का मिल रहा है। तो लोग किसानों को क्या है कि गेहूं और अनाज में सब्सिडी मिलती है, जो खासतौर से गेहूं हो गया, धान हो गया, सोयाबीन हो गया, इसमें सरकार सब्सिडी देती है, तो किसान क्या होता है कई बार सब्सिडी के चक्कर में उधर की तरफ ज़्यादा चले जाते हैं। इन अनाजों में सब्सिडियाँ नहीं होती, लेकिन इनका मार्केट में प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, लोगों का खाने का नेचर बदला है, है ना। लोग क्या हुआ है कि मोटे अनाज की तरफ थोड़ा सा मूव हो रहे हैं और अवेयरनेस आ रही है जैसे जैसे कि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो मोटे अनाज से ही बनते हैं। अब वो हमें जब प्रोडक्ट हमें पैकेज फॉर्म में मिलते हैं तो हम उनकी बहुत ज़्यादा कॉस्ट देते हैं। किसानों से उसकी खेती भी कम हो रही है, इसलिए प्राइस भी अच्छा मिल रहा है। तो सरकार इन अनाजों को बढ़ावा देने के लिए ये एक प्रयोग कर रही है और पुरस्कृत जब किया जाता है तो लोग ज़्यादा उस खेती की तरफ या उस कार्यक्रम की तरफ मूव होते हैं। बात करी जाए संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा भी वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष घोषित किया गया है, मोटे अनाजों का वर्ष घोषित किया गया है। कई बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और इस बार पूछा भी गया था, वर्ष 2021 का पूछा गया था, तो आपको ध्यान रखना वर्ष 2023 कौन से वर्ष का आ, किसका है, मोटे अनाज का वर्ष।
बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक तीन है, पुस्तक चुनाव एवं जनमत सर्वेक्षण, चुनाव एवं जनमत सर्वेक्षण किसके द्वारा लिखी गई है? श्री राकेश शुक्ल के द्वारा, श्री सत्येंद्र जैन के द्वारा, श्री सतीश एलिया द्वारा या श्री अशोक तिवारी के द्वारा? इसका सही उत्तर होगा श्री सतीश एलिया। अभी हाल ही में क्या है, इन्होंने मुख्यमंत्री से भेंट करी थी और अपनी ये पुस्तक जो चुनाव एवं जनमत सर्वेक्षण है यह भेंट करी थी। इसका जो पब्लिकेशन हुआ है, इसको जो पब्लिश किया, लिखा किसने है? सतीश एलिया ने लिखा है, लेकिन इसको जो पब्लिश किया है वो माखनलाल चतुर्वेदी जो राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय है भोपाल में, उसने इसको प्रकाशित किया है। चुनावी सर्वेक्षण से संबंधित किताब है तो आपको मालूम है उसमें सर्वेक्षण वगैरह जो पूर्वानुमान वगैरह होते हैं उससे रिलेटेड बहुत सारे जो मिथक होते हैं, चीज़ें होती हैं, उसके बारे में उन्होंने लिखा होगा। और इनके बारे में थोड़ी सी बात करें तो इनकी एक पुस्तक और है, बागेश्वरी सम्मान से उसको सम्मानित किया गया, बागेश्वरी सम्मान करके पुस्तक है जिसको मध्यप्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन में वर्ष 2021 में सम्मानित किया गया था। ठीक है, इनकी पुस्तक का नाम क्या है? अन्नम ब्रह्मा। ठीक है, अन्नम ब्रह्मा इनकी पुस्तक है और इन्हें 2021 में बागेश्वरी सम्मान दिया गया था। बढ़ते हम आगे की तरफ, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न क्रमांक चार, गरबा एक्सप्रेस अभी चलाई गई थी, एक ट्रेन चलाई गई थी, ये कहां से कहां तक चलाई गई है? गांधीधाम से हावड़ा के बीच चलाई गई है या गांधीधाम से बनारस तक चलाई गई है, गांधीधाम से रामेश्वरम तक चली है या बनारस से उज्जैन के बीच चलाई गई? गरबा एक्सप्रेस अभी नवरात्रों के समय में चली थी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ये गांधीधाम से हावड़ा चलाई गई थी। देख लेते हैं, ये तो ट्रेन थी अपनी गरबा एक्सप्रेस, इसकी इसकी जो शुरुआत हुई थी वो गांधीधाम से हुई थी और ये हावड़ा तक गई थी। इसमें क्या था कि मध्यप्रदेश टूरिज्म बोर्ड आपको पता है कि काफ़ी मेहनत कर रहा है हमारे जो टूरिस्ट स्पॉट हैं उनको प्रमोट करने में। तो ट्रेन की पूरी की पूरी जो थीम थी वो मध्यप्रदेश के जितने भी टूरिस्ट टूरिस्ट स्पॉट हैं उनको इस पर पेंट किया गया था, उकेरा गया था। और ये ट्रेन जो इसकी जो शुरुआत हुई थी, हमारे यहाँ की जो मंत्री हैं उन्होंने इसका इनोग्रेशन किया था। और ये ट्रेन जो चली थी आपकी ये गांधीधाम से हावड़ा तक चली थी। ठीक है, ये लगभग छह राज्यों से होकर गुजरी थी, गुजरात, मध्यप्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल। यहाँ से होते हुए लगभग ये छह राज्यों को इसने कवर किया। सभी स्टेशनों पर रुकती ट्रेन वैसे की वैसी थी जो चल रही थी, बस इसमें थीम में चेंजेस किए गए थे। तो उसका फायदा ये हुआ कि हमारी जो एक हमारे पर्यटन जो क्षेत्र हैं, हमारे टूरिस्ट स्पॉट हैं, उनकी जो पहुंच है लोगों तक वो एक जानकारी पहुंचाने के लिए कि मध्यप्रदेश घूमने लायक जगह है, एक टूरिस्ट स्पॉट भी है। तो ये एक जानकारी को फैलाने के लिए ये एक ट्रेन का उपयोग किया गया था। अच्छा इनिशिएटिव था। बढ़ते हम अपने अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न क्रमांक पांच है, मध्यप्रदेश में ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट का निर्माण किस जिले में प्रस्तावित है, यानी कहां पे किया जाएगा? इंदौर में, भोपाल में, देवास में या ग्वालियर में? इसका सही उत्तर होगा देवास में। ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट अभी ये प्रस्तावित है, इस पर काम शुरू नहीं हुआ है। इस बार भी आपको एक क्वेश्चन एयरपोर्ट से संबंधित मिला था।
ये क्या है कि आपको लगेगा कि नज़दीक ये इंदौर जिले में है, लेकिन आप ध्यान रखना कि जिस जगह पे इसका निर्माण किया जाना है या प्रस्तावित है वो देवास जिले के अंतर्गत वो जगह आती है। नियरेस्ट पॉइंट इसका इंदौर है, ठीक है। ये मतलब इंदौर और देवास के बीचों बीच में है। ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट होते क्या है ये आपको पता है, सामान्य एयरपोर्ट और उन एयरपोर्टों से क्या होता है कि जो एक एयरपोर्ट किसी शहर में होता है उसके ट्रैफिक को थोड़ा सा डाइवर्ट करने के लिए भी किया जाता है, लेकिन ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट उन्हें कहते हैं जहां पे एक तो पहली बात तो ये कि किसी भी प्रकार का वहां पे पर्यावरण जैसी एक तो समस्या नहीं आनी चाहिए, यानी कोई वन वगैरह नहीं फंसने चाहिए ताकि उसका जल्दी से जल्दी क्या हो सके, कंस्ट्रक्शन हो सके, ठीक। दूसरी बात उसमें ये होती है कि वह ज़मीन कोशिश ये की जाती है कि पूरी तरह से बंजर हो, खेती में या बाकी उपयोग में इस्तेमाल ना की गई हो, ठीक है। अब यहाँ पे सरकार क्या कर रही है, जो ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बना रही है इसके आसपास में क्या जितने भी एक्सप्रेसवे होंगे उनको भी जोड़ेगी ताकि यहाँ पे ट्रैफिक अच्छा खासा हो, सरकार की आमदनी हो और लोगों को सहूलियत हो। और भी सरकार के कई प्रोजेक्ट हैं जो भोपाल और इंदौर बीच रोड पे पड़ता है ये जगह, उसको जोड़ने की कोशिश की जाएगी। हमने कल आपसे एक प्रश्न पूछा था कि उज्जैन में जो महाकाल मंदिर का विस्तार किया जा रहा है, ठीक है, उस कॉरिडोर जो बनारस की बनारस कॉरिडोर है उसकी तर्ज पे बनाया जा रहा है, इसका नाम क्या रखा गया है? महाकाल क्षेत्र, उज्जैन कॉरिडोर, महाकाल परियोजना या महाकाल लोक। काफी सारे लोगों ने इसका सही आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में दिया था और examgurooji की तरफ से एक राइट आंसर जो था उसको पिन कर दिया गया है, बाकी को लाइक और हार्ट दे दिया गया है। जिन भी आंसर पे हार्ट मिलता है आपको या पिन किए होते हैं, आप समझ जाया करिए कि यही इसका राइट आंसर है। कुछ लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हुए थे कि इसका नाम उज्जैन कॉरिडोर है, बनारस कॉरिडोर की तरह पे, ऐसा नहीं है। इसका मुख्यमंत्री ने जो नाम रखा है वो महाकाल लोक रखा है। ये कॉरिडोर कुछ इस प्रकार का रहेगा। अब इसका फर्स्ट फेज पूरा हो रहा है, सेकंड फेज, थर्ड फेज, तीन फेजों में कंप्लीट होगा। प्रधानमंत्री इसका इनोग्रेशन करने वाले हैं, तब इसके बारे में हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे, उज्जैन से संबंधित, महाकाल क्षेत्र से संबंधित और इस कॉरिडोर की विशेषता क्या है। एक बार इसका इनोग्रेशन हो जाए तो सारी डिटेल्स हमारे पास आ जाएंगी, तो एक विधिवत इसकी जानकारी आपको उपलब्ध कराई जाएगी। लेकिन current affairs खत्म करने से पहले आज का क्वेश्चन आपको दे जाते हैं। मध्यप्रदेश के किस संगीत महाविद्यालय को स्वर साम्राज्ञी लता मंगेशकर जी के नाम पर किया गया है? अभी हाल ही में लता मंगेशकर पुरस्कार दिए गए हैं, उन्हीं में उसी समय पे एक जो हमारे यहाँ का संगीत महाविद्यालय है उसका नाम स्वर साम्राज्ञी लता मंगेशकर जी के नाम पे किया गया है। आपको बताना है कि ये संगीत महाविद्यालय मध्यप्रदेश के किस शहर में, उज्जैन में, ग्वालियर में, इंदौर में या छतरपुर में। राइट आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे। जिनका भी आंसर सही होगा examgurooji की तरफ से उसको लाइक, हार्ट और पिन कर दिया जाएगा। कोई भी एक आंसर जो होगा उसको हम पिन कर देंगे। तो ये था आज का current affairs. आशा करते हैं आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आता है तो एक बार लाइक और शेयर करना मत भूलिए, इससे हमें भी सपोर्ट मिलता है। फिर मिलते हैं कल अगले current affairs के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।